उत्रपदेश के जनपर शाजापपुर छेतर के नगर पंचायत बंडा के पूरनपूर रोड से ग्राम पंचायत ददिवरी से ग्राम इंदलपूर कालोनी तक तूटी हुई सड़क का एक मामला सामने आया है, जिसमें इस तूटी हुई सड़क को लेकर निर्माल कार नहों हो पाने पर ग्रामीडों ने जम कर प्रदर्शन किया है आपको बदा दें सड़क मार्ग पूरण पूर रोड से ग्राम पंचायद दद्योरी से ग्राम इंदल पूर कॉलोनी तक जाती है इसके लंबाई लगभग 9 किलोमेटर है इस सड़क मार्ग पर पांच विद्यालेवा दो डिगरी कॉलेज बने हुए है यह मार्ग कई गाउं से वन्नवीन गल्ला मंडी से भी जुड़ा हुआ है यह सड़क मार्ग कई वर्सों से जरजर्वा तूटा पड़ा हुआ है और एतना विशेश मार्ग होने के बावजूद बेस पर कोई भिनिर्मान कार्य भी तक नहीं ह हुआ है इसको लेकर सभी ग्रामीडों ने प्रतर्शन किया है देखिए संवाधाता विरेंद्र प्रसाद गुपता की इस रिपोर्ट में सरकार की प्रयोजना चल लाई थी मुक्मंत्री जी की खड़ा मुक्त रोड यूपी के खड़ा मुक्त रोड ये रोड उससे वंचित है अभी तक और काफी वर्षों से इस पर कोई कारे नहीं हुआ है और ये देखिए इस रोड की जारजर रिष्टिती थी बहुत ही खतरन हो चुकि है और यहां कोई भी चलने के लिए इस पर कोई भी सवारी चलने के लिए आए दिन दुरगटना है हो रही है इस रोड में और कोई भी मतलव इसमें पश्ण नहीं हो और को बीचन प्रते निधी आप लोग किसलिए प्रदर्चन करें क्या आपकी मांगें हैं जी हमारी मांग मेन इस रोड की है इस रोड की लंबाई लगभग 9 किलो मिट्र है और जिसकी आज तक कोई ना रिपेर होई है कम से 5 बर सो गए ना ही इस रोड को कोई मरमत की है पहले यह मंडी में आता था मंडी का चीस से आए कि इसकी रिपेर कराई जाए और या तो दोबारा नए से बनवाया जाए और इसपे काफी गाउन जुटते हैं नो किलो मेटरी की दूरी है पस यही हमारा लोगों की मानगे है कि इससे कि रूप अर नए से बदोबाता ने बनवाई